जय श्री राम गाइस। तो इस बार वीडियो का टॉपिक है iPhone 11 के ऊपर कि iPhone 11 आप लोग के लिए 2023 और उसके आगे साल मतलब 2024 के हिसाब से कैसा रहने रहा है। गाइस इस फ़ोन को मतलब iPhone 11 को मेरे को यूज़ करते हुए एक डेढ़ साल हो गया। इसमें क्या क्या मेरे को अच्छी चीज़ें लगी और क्या क्या ख़राब चीज़ें लगी सारा इस वीडियो में बताने वाला, तो वीडियो के एंड तक का बने रहिएगा। और गाइस जो ख़राब चीज़ें हैं वो तो खैर कुछ ज़्यादा ही ख़राब है, बाकी आप लोग के हिसाब से वो चीज़ ख़राब है फिर नहीं ख़राब, आप लोग वो भी बता दीजिएगा। सॉफ्टवेयर वर्जन अभी तो 16.2 पे अपडेटेड है, मैंने iOS 17 इसमें नहीं करा, ये सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट है। एक दिक्कत तो खैर ये भी है, वो आप लोग को आगे एक्सप्लेन करते हैं और अच्छे से। बाकी एक डेढ़ साल यूज़ करने के बाद बैटरी हेल्थ इसकी 87% हो गई है। बाकी जो इसकी डिज़ाइन है वो थोड़ी मतलब साइड वेज में कर्व टाइप की है, मतलब जो इसकी बॉडी है वो चीज़ एल्यूमिनियम की बनी हुई है तो वो चीज़ कर्व टाइप में है। बाकी iPhone 12 के बाद से सारी बॉडी मतलब थोड़ी साइड में फ्लैट फ्लैट टाइप की रहती है, कर्व नहीं रहता था। बाकी आप लोग को इसमें डिस्प्ले जो देखने को मिलती है वो एलसीडी पैनल रहती है। अगर आप लोग ओलेड या फिर एमोलेड डिस्प्ले से शिफ्ट होंगे एल्स में iPhone 11 में, मतलब जो एलसीडी डिस्प्ले है, तो आप लोग को थोड़ा बहुत फ़र्क समझ में आ जाएगा कलर के वेरिएशंस में। बाकी जो इसकी डिस्प्ले वो सिक्सटी हर्ट्ज़ है, वो तो काफ़ी स्मूथ रहती है। आईफोन्स की डिस्प्ले सिक्सटी हर्ट्ज़ रहती है, बट फिर भी जो स्मूथनेस रहती है वो बहुत ही बढ़िया रहती है इसकी। बाकी बैक में आप लोग को ग्लास देखने को मिलता है। बाकी परफॉर्मेंस के लिए और यूजेज के लिए इसमें आप लोग को ए थर्टीन बायोनिक चिप मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया ऑप्टिमाइज्ड है। बाकी इस परफॉर्मेंस तो नो डाउट आप लोग को बढ़िया मिलने वाली है। स्मूथ एक्सट्रीम से लेके आप लोग को एच डी आर एक्सट्रीम तक का मैक्सिमम ऑप्शन देखने को मिल जाता है ग्राफिक सेटिंग्स में। और आप लोग को अगर इसका डिटेल में बीजीएमआई टेस्ट देखना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है प्लेलिस्ट, वहाँ पर जाके आप लोग देख सकते हैं। बाकी इसके बाद बात करते हैं हम लोग इसके कैमरा की। कैमरा की बात की जाए तो बैक साइड पे ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मेगा पिक्सल का मॉड्यूल लगा हुआ है। बाकी फ्रंट पे भी आप लोग को ट्वेल्व मेगा पिक्सल का सिंगल कैमरा देखने को मिलता है। और बाकी बात की जाए कैमरा सैंपल्स की तो आप लोग के स्क्रीन पे अभी दिख रहे होंगे वो कैमरा सैंपल्स कुछ iPhone 11 के हैं ये। तो आप लोग अगर सोच रहे हैं फोटोग्राफी के लिए फिर मतलब अच्छी फ़ोटो आए आपकी, तो उसके लिए भी बढ़िया रहने वाला, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आ रही। पोर्ट्रेट मोड फोटो और वीडियो जो रिकॉर्ड कर सकते हो मैक्सिमम वो रहता है फोर के सिक्सटी एफ एस, मतलब आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली क्वालिटी पर्पस में। और गाइस अब आखिरी में आते हैं इसकी दिक्कतों के ऊपर, मतलब इसमें तो एक तो फाइव जी का सपोर्ट नहीं है, तो आप लोग अगर जियो यूज़र है फिर एयरटेल यूज़र है तो आप लोग को दिक्कत होने वाली, मतलब फाइव जी नहीं चला पाएंगे आप लोग। बाकी अगर आप लोग को फाइव जी फोर जी कोई दिक्कत नहीं तो आप लोग iPhone 11 खरीद सकते हैं, आप लोग के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला। और बाकी एक दिक्कत ये भी रहती कि इसमें एल सी डी डिस्प्ले है, बाकी आप लोग को एक्स में भी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो खैर ये थोड़ा कम अच्छा लगता है। बाकी इसके बाद बात की जाए जो स्टोरेज वाला मैंने स्टार्टिंग बताया था, अब इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट पड़ा हुआ iOS 16.7.2, 17 पॉइंट तो नहीं दिखा रहा कोई इसमें अपडेट क्योंकि एनरोल नहीं करा था। बाकी दिक्कत नीचे देखिए स्टोरेज, स्टोरेज मतलब इसका sixty four G B variant इतनी जल्दी भर जाता है कि आप लोग अगर फ़ोटो वीडियो भी नॉर्मल खींचेंगे। बाकी इसका जो सिस्टम डेटा है वो भी इतनी स्टोरेज ले लेता है कि आप लोग की स्टोरेज बिल्कुल फुल हो जाती है। आप लोग खुद ही देख लीजिए, मतलब करीब सात सौ एम बी सिर्फ खाली, sixty three point three G B पूरा फुल है सिक्सटी फोर जी बी में। वीडियो अगर यहाँ तक का देखा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। जय श्री राम दोस्तों।